हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको सिक्रेट संशाइन ये 2007 की कोरियन मूवे एक्सलिन करने वाला हूँ ये मूवी एक मदर की पेंच से रिकवर होने की जर्नी दिखाती है वीडियो से पहले जादा कुछ बोलना गलत होगा इसलिए डारेक्टली स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और रस्ते के साइड में मदर और सन हमें दिखाये गए है इनके जो कार होती है ब्रेकड़ौन हो चुकी होती है मदर ने एक मैकेनिक को कॉल लगया होता है पर इस मैकेनिक को उसने जो लोकेशन बदा ही है ये पता नहीं होती क्योंकि जो मदर है इसको भी एक्चुल में लोकेशन पता नहीं है यह हमारी मैन क्यारक्टर है इसका नाम शीने है शीने फिर एक गार वाले को हाथ देती है जो फिर रुख जाता है एक्सेक्ट लोकेशन मेकेनिक को दे देता है अब थोड़ी सी देर होने वाली होती है और साइड में ही एक छोटी सी रिवर होती है तो यह मदर और सन यह दोनों रिवर के पास आकर बेट जाते है मदर के दी कितना अच्छा लग रहा है यह संशाइन शीने अपने बेटे से कहती है कि फादर को हमेशा यहां आना था सन कहता है कि फादर तो यहां नहीं है मदर कहती है हम तो यहां है हम दोनों हमेशा एकसाद रहने वाले है थोड़ी दिर में मेकेनिक आ जाता है वो गाड़ी फिक्स करता है यह जो मैकनिक है, यह हमारा और एक मेन गारेक्टर है, इसका नाम कीम है, कीम शीने से पूछता है, क्या यह तुम्हारा फर्स टाइम यहा आने का, वो कहती है कि हाँ, पर वो अब यही रहने वाली है, यह भी उसे पताती है, शीने एक पियानो आर्टिस्ट होती है, उसे अब सब जगा कॉल करते हैं और इनको एरी करता है, जिस गाव में अब वो रहने वाली होती है, इसका नाम मिरियांग होता है, शीने फिर किम से पुछती है, मिरियांग कैसा गाव है, किम कहता है, कि सिधा सदा गाव है, लोग एक दुसरे को जानते है, जादा कुछ बढ़ा इस में नहीं है, शीने उसका मिनिंग उसे पुछती है, पर शीने को अल्डेट इसका मिनिंग पता होता है, वो कहती है, वो कहती है, तुमने जो भी सब बताया था, वैसे सब कुछ सही से हो गया है, उसे पियानों के लिए स्टूडियो भी मिल चुका है, और वो अच्छे से र कपड़ों के शॉप होती है यहां के ओνनर के पास वहाती है यह भी एक लेडी होती है तो उससे वो बात करने लग जाती है वो कहती है यां брат वह बहुत बार तुम्हारा शॉप देखा है या शॉप में अच्छी तरह किसे लाइट नहीं आया पाती, मुझे लगता है कि अगर तुमने इस प्लेस को रीडेकोरेट किया, तो बहुत सारे कस्टमर यहाँ सकते हैं, तुमारे बिजनेस के लिए बहुत अच्छा हो सकता है, औरना कस्टमर डाउन हो जाएंगे, यह जो शौप की लेडी होती है, यह उससे कहती है कि मुझे तुमारे बारे में पता है, शीने का हस्बन मर चुका है, उसे हमेशा मिरियांग में रहना था, अब वो यहाँ नहीं है, तो इसलिए अब शीने यह रहे रही है, शीने के हस्बन के बारे में इस शोर की लेडी को पता होता है, एक छोटा सा गाव है, और हर आदमी हर दूसरे आदमी को जानता है, शीने का जो कहना होता है, यह कहकर वो आहसे चली जाती है, किम को शीने अच्छी लगती है, जब भी टाइम मिले, तो शीने के पास वो आ जाता है उसके बहुत सारे contact भी होती है तो अपने friends को call करता है उन्हें कहता है बहुत अच्छी एक piano teacher हमारे टाउन में आई है तो उसे उनके बच्चों को वो piano lessons ले ऐसा बोल रहा होता है शीने के पास आकर वो एक frame भी लगाता है जिसमें दिया होता है कि शीने एक award winning piano teacher है शीने बुशती है कि ये तो गलत है ये क्या कर रहे हो वो कहता है इससे लोग ज़्यादा convince होंगे ये लगा कर वो चला जाता है शीने का बेटा होता है तो nursery type school में हो जाता है वहाँ एक ही teacher होता है जो सब को सिखाता है यहागा जो teacher है वो सब बच्चों को school होने के ब अब मैं यहाँ permanent रहना चाती हूँ इसलिए मुझे land buy करनी है उसे बता रही होती है कि अगर तुम्हें कुछ अच्छी land पता हो तो तुम मुझे बता सकते हो ये teacher road पे गाड़ी थमा देता है इसकी जो बेटी होती है ये दूसरे लेड़कियों से fight कर रही होती है ये उसको लेता है और गाड़ी में रखता है इसकी बेटी को बहुत डाटता है शीने teacher की बेटी से पूछती है किस class में तुम हो वो कुछ ही बता दी नहीं teacher उसे डाटता है और बोलता है या अगर तुमसे कुछ question पूछा जाए उसका answer तुमें देना चाहिए नेक सिन में हमें दिखता है कि शीने कुछ medicine लेने के लिए pharmacy में आती है ये जो pharmacist है इसे भी शीने के बारे में सब कुछ पता है वो उसे कहती है कि मैं तुम एक gift देना चाहती हो वो एक Bible ले ती है और उसे दे देती है वो कहती है कि मुझे पता है कि किस pen में तुम हो पर घर आती है तो उसका बेटा छुप जाता है शीने प्रिटेंड करती है कि उसका बेटा उसे कहीं भी नहीं मिल रहा तो रोने लग गई है उसका बेटा जब बाहर निकलता है तो उसके पीछे वह भागती है यह बहुत ही स्वीट मुमेंट हमें दिखाए गया है शीने का जो ब ब्रदर उसे कहे रहा है कि वो तुम से faithful नहीं था फिर भी तुम उसके लिए मोन कर रही हो कि गलत उसे लग रहा होता है शीने एकसेप्ट करने के लिए ready नहीं होती शीने की थी है यह मुझसे और उसके बेटे से बहुत प्यार करता था ऐसा कुछ भी नहीं है नेकसीन में हमें दिखता है कि किम शीने और उसके ब्रदर को एक लैंड दिखा रहा होता है यह जो लैंड होती है यह शीने का ब्रदर उसे buy करकर देने वाला होता है किम फिर शीने और उसके ब्रदर को lunch के लिए लेकर आता है वो कहता है कि इस land का जो owner है बहुती बड़ा आत्मी है यह बहुती influential है उससे बहुत सारे काम को कर सकता है इसे मिलने के लिए शीने को एक appointment लेने पड़ती है शीने कीम से बुछती है कि इतना influence कुछ matter करता है किम कहता है कि मुझे इतना पता ने पर आत्मी की इससे development हो जाती है शीने उसे कहती है कि तुम जैसे आत्मी को कुछ कहा जाता है उसे स्नॉप बुलाती है स्नॉप का मदलब होता है कि ऐसा आत्मी जो उससे जाधा financial situation उनके अच्छी होती है higher position होती है उनको ही जाधा value देता है उसके नीचे जो होते है उनको वेलो नहीं देता उसे वो स्नौप बुलाती है शिने का ब्रदर अब यहां से जाने वाला होता है तो कीम उसे छोड़ने के लिए आता है शिने का ब्रदर उसे कहता है कि मुझे तुम्हें एडवाइस देनी है शिने जो है उसके टाइब के तुम नहीं हो तो प्लीज अपना टाइम वेस्ट मत करना इम कुछ भी नहीं बोलता वहाँ से चला जाता है शिने हमें एक प्यूटी पार्लर में दीखती है वहाँ अपने हैर वो कट कर रही होती है वहाँ और भी कुछ औरती होती है तो शिने के बारे में बात कर रही होती है शिने जिसको बता होता है कि उसे इंटेरेट डिकोरेशन करना चाहिए वह बोल रही होती है यह बहुत ही घटी आड़वाईस है वह सब शिने पर हस रहे होते है जब ये शौप वाली उठती है तो शीनों को देखती है वो इसे प्रिटेंड करते है कि एक दूसरे को उन्होंने सुना ही नहीं है आज शीने का सन अपने मदर के बारे में एक ऐसे बोल कर सुनाने वाला था शीने वहाँ जाती है उसे बहुत ही जीर करती है सब लोग फिर शेलिब्रेशन करने के लिए होटल में आ जाते है वहाँ टीचर विगरा भी होता है यह सब एंज़ॉय कर रहे होते है तो शीने को कॉल आता है जिस आदमी की लाइन थी वो आज आया हुआ है और कीम ने शीने को कॉल किया होता है यह तुम्हें उससे मिलना चाहिए यह डिनर छोड़कर वो जा रही होती है वो सबको कह कर जाती कि उसे लैंड बाइ करने थी उसका ओनर यहाँ आया है जो टीचर होता है उसे पाहर चोड़ने के लिए आता है शीने उसे पुछती है क्या तुम मुझसे कुछ बात करना चाहते हो टीचर केता है कि कुछ भी नहीं और शीने फिर वहाँ से चली जाती है नेकसिन में हमें ओनर और शीने इन दोनों के मिटिंग दिखाए गई है इसमें शीने ओनर को पियानो बजा कर दिखा रही होती है ओनर इसे इंप्रेस्ट हो जाता है वो कीम को कहता है तुमारी एज बहुत ही बढ़ चुकी है उसकी एज 39 हो चुकी हो थी है तो वो सजेस्ट कर रहाता है कि वो शीने से शादी कर सकता है रात में हमें दिखता है कि जो शौप वाली थी वो अब शीने की साथ फ्रेंड हो चुकी है और भी शीने के फ्रेंड्स की जो मदर होती है यह सब मिलकर अब कलब में आ चुके हैं आज यह पार्टी कर रहे होते हैं शीने बहुत द्रंक हो जाती है, इसे कलव में एक कॉल आता है, इसके सन का एक कॉल होता है, पर इसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा होता है, तो एक कुछ बात नहीं कर पाती है, जब जादा रात हो जाती है, एक घर आने के लिए रेडी होती है, तब उसे फिर से कॉल आता है, इक किर्णेपर का कॉल होता है चीनने भॉह तो APP कर दब्र पूत की आवाज में रूनोगि scripture मेंками नीद्व mare संद देढ़ मैंक देधा हुन। उसके पात कम ही पैसे होते हैं पर Kidney Berr की डिमाड बहुत ही जादा होती है Kidney Berr फिर उसे एक spot पर पुलाता है वहाँ की जो डस्मिन होती है वहाँ पैसे रखने के लिए बोलता है शिन्हे यह सब करती है Kidney Berr कभ फिर से उसे call आता है शीने कहती है कि मैंने स्पॉर्ट पर पैसे रख दिये है शीने पुछती है कि कब मुझे मेरा बेटा मिलेगा किर्णेबर कहता है कि वो उसे फिर से कॉल करेगा शीने उस पर छिट जाती है कब तु मुझे कॉल करने वाले हो पर वो कुछ कर भी नहीं पाती जब वो घर पर आती है तो किर्णैपर कब फेसे उसे कॉल आता है जो पैसे उसने दिये थे बहुत ही कम थे किर्णैपर लैंड की बारे मुझे उसे बुछता है वो कहता है कि तुम तो लैंड बाय करने वाली थी तो बहुत सारे पैसे तुम्हारे पास होने चाहिए शीने उसे कहती है कि जो land buy करने वाली थी यह सिर्फ दिखाने के लिए था मैं reach हूँ ऐसा मैं दिखा रही थी मेरे husband की policy से मुझे पैसे तो मेले थे पर यह सब मैंने studio buy करने में खर्च कर दिये मेरे बास ज़्यादा पैसे नहीं है कि इन्डेफर फिर call काट देता है नेक्स दिन में हमें दिखता है कि अब शीने ने पुलिस को inform कर दिया है वहाँ किम भी होता है वो discuss कर रहे होते मिरियांग में ऐसा कैसे हो सकता है ऐसा तो यह town नहीं था जब शीने घर पर आती है तो टीचर की जो बेटी होती है वो अंदर जाक रही होती है शीने को शक चला जाता है और वो पुलिस को call करकर यह बता देती है नेक्स दिन पुलिस शीने के घर पर आती है उसे एक spot पर लेकर जाते है चाहूने एक body मिली होती है लिखता है कि बहुत सारे रेटियूस आये हुए है, शीने का जोसान है, इसका आज क्रिमेशन हो रहा है, शीने की मदर इनलो भी यहा होती है, और बहुत ही रोने लग जाती है, जब वो भाराती तो देखती है कि शीने रोने रही, उसे बहुत ही गुसा आजाता है, वो कहती ह कि पहले तुमने अपने हस्बन को मार दिया और अब अपने बेटे को भी खा गई शीने की डॉटर इनलोग को सब समालते है उसे लेकर जाते है कि मुझे पता है कि तुम हर्ट हो रही हो पर फिर भी तुम शीने को ऐसा नहीं बोल सकती शीने की मदर इनलोग कहती है कि तुम कौन हो यह सब बोलने के लिए शीने कहता है कि मैं कोई भी नहीं हूँ फिर भी यह सही है बोलना शीने वही पेट जाती है कि मैं उसके पास आता है तो उसे कहती है कि मैंने उस टीचर को क्यों जाने दिया मुझे वही लग रहा था कि मैं उसे फार दू, जिन्दा काट दू शिने जीते जी मरे हुए आदमी जैसी हो जाती है वो टीवी देखती है तो देखती ही रह जाती है ये एक रोबोट की तरह इमोशन लेस हो जाती है जो वो बियानो क्लास लेती है तो बच्चों के सामने ही रो पड़ती है उसे पेट का दर्द होने लग जाता है फिर वो मेडिकल पर जाती है मेडिकल पर जो लेडी होती है उसे फिर से कहती है तुम जिस सब से घुजर रही हो, इसके लिए God ही तुम्हें help कर सकता है तुम जब God पर believe करोगी, तब तुम्हें पता चलेगा यह सब जो हुआ है, इसके पीछे एक reason है God बहुती great है, वो सब का खैल रखता है, पो उसे कह रही होती है शी ने इस पर believe नहीं करती यह medical वाली कहती है, यह God सब में बसते है तुम्हें मुझमें इस sunlight में हर जगाए होते है शीने कहती है कि God अगर इतने सही होते है तो वो मेरे बेटे को नहीं लेकर जाते है और यह जो sunlight है, इसमें तुम मुझे कही God नहीं दिखाई दे रहा वो believe नहीं कर रही होती और वहाँ से चली जाती है इस medical वाली ने उसे कहा होता है हम सब लोग एक जगा मिलते है, वहाँ तुम्हें आना चाहिए शीने वहाँ से चली गई होती है नेक्स दिन शीने को अपने बेटे की death register करनी होती है कीम उसके पास जाता है, उसे help करने वाला होता है कीम उसे मना करती है वो गारी में बेटने ही कोशिश करता है, तो उसे हकल देती है शीने जब एक death register करने के लिए जाती है तो वह अपना control lose करती है बहुत ही वहाँ रोने लग जाती है उसके chest में भी दर्थ होने लग गया होता है शीने ने कीम को आने में मना किया था फिर भी कीम वहाँ आ चुका है वो उसे सहारा देता है ये जब fresh हवा लेने के लिए आगे street में जाते है तब शीने को एक place दिखता है जा सब लोग prayer कर रहे होते है medical वाले ने उसे कहा था तो अब भी यहाँ जाना चाती है जब वे अंदर जाती है तब सब लोग prayer करते है गाना काते है ये सब वो जब सुनती है तब foot foot कर रोने लग जाती है शीने अब God पर बिलिव करने लग चुकी है जो सब बिलिव और सोते है इनके साथ वो बिटी हुए होती है इसमें medical वाली भी होती है वो इन सब से कहती है कि मुझे और एक chance मिला है मुझे कभी पता नहीं था कि हम फिर से कैसे जी सकते है मुझे अब इस सब का meaning पता जुल चुका है वो कहती है जब में medical वाली से मिली तो मुझे सब कुछ गलत लग रहा था मुझे believe नहीं हो पा रहा था इस सब जगा God बसता है पर ये सब सही है उसका son God के पास है इसके पीछे कुछ reason है यह भी हो accept करती है यहां Kim भी आता है उसके पास Bible होती है शीने के साथ उसे रहना होता है इसलिए वो कुछ भी कर सकता है नेक सिन में हमें दिखता है जर्च में prayer हो रही होती है इसके बाहर Kim volunteer करता है शीने के साथ वो रह सके इसलिए यह सब वो करता है शीने उसके पास आती है शीने उसे कहती है क्या तुम यह सिर्फ मेरे लिए तो नहीं कर रहे हो न उसे कहती है कि तुम स्वेर करो कि तुम actual में God में believe करते हो Kim भी स्वेर करता है और यह दोनों फिर हमें prayer में दिखाए गए है शीने जो है अब अपने दूसरे friend के साथ lunch करी है Bible का importance इन सब को भी वो बताती है नेक सिर्फ में bus stand के बाहर हमें Kim दिखता है वो prayer कर रहा होता है उसके friends वो आते है उसे अपने बास बुलाते है उसे चिटाते है कि एक लड़की के लिए तुम यह सब कर रहे हो Kim कहता है कि यह सब कुछ भी नहीं है पर actual में यह सब वो शिने के लिए करता है शिने अपने घर पर होती है तो उसे अबास होता है कि उसका बेटा घर पर है शिने को बच्चों के आसपास रहना अच्छा लगता है इसलिए स्कूल में जाने वाले जो सब छोटे बच्चे है इसलिए मैं उसे माफ करने वाले हूँ उसे माफ करने के लिए उसे मिलने जाने वाली होती है जब उसे माफ करने वाली होती है और मिलने जाने वाली होती है किम भी वह होता है किम उसे कहता है उसे माफ करने के लिए तुम्हें उसे देखना है चाहिए इसा कुछ भी ज़रूर नहीं है पर शीने उसकी मानती नहीं किम शीने और उसकी दो फ्रेंड्स होती है इन सब को लेकर टीचर से मिलने के लिए जाते है वो टीचर से मिलती है और कहती है कि अब मैंने गौड का वे चूज कर लिया है मुझे फरगियूनिस करने चाहिए तो इसलिए मैं अब तुम्हें फरगियू कर रही हूँ टीचर कहता है कि जब मैं प्रिजन में आया तब मुझे भी गौड मिल चुका है मैं भी एक दिन बहुत रोया और उसके बाद गौड ने मुझे माफ कर दिया है वो शीने से कहता है कि मैं बहुत ही खोश हूँ कि तुम्हें भी ये रास्ता मिल चुका है मैं हर रोज तुम्हारी लिए प्रे करता हूँ टीचर बहुत ही प्रिस्फूल लगता है शीने जब ये सब सुनती है तो वो डिस्टब हो जाती है वो जब बाहर आती है तो उसे चक्कर आती हो और गिर जाती है शीने फिर हमें होस्पिटल में दिखाई कही है किम होस्पिटल के बाहर ही होता है उसकी मदर को उसे कॉल आता है उसकी मदर उसके लिए केर करती है इसके लिए उसे हमेशा कॉल करती है किम उसे कहता है कि मेरी तुम चिंता मत करो, मैं सही हूँ वो कैसे रह रहा है, उसका हाल चार ये सब उसकी मदर हमेशा उससे पूछती रहती है चर्च के सब लोग जब सीने से मिलने आते है किम उसे कहता है कि डॉक्टर का ऐसा मानना है कि उसे psychological कुछ जटकाया था इसकी वज़े से वो गिर चुकी थी हॉस्पिटल में शीने के forehead पर किम किस करता है शीने जब ठीक हो जाती है चर्च में आने की कोशिश करती है चर्च में आने के बाद वो जो bench होता है उस पर ठोकने लग जाती है जब रात होती है तो चर्च के उसके सब फ्रेंड्स उसे console करने के लिए आते है वो सब उसके लिए prayer कर रहे होते है शीने यहाँ सब पर चिट जाती है वो कहिती है गौड ऐसा कैसे कर सकता है जो murderer था उसने मेरे बेटे को मारा था और गौड उसे कैसे फर्गिव कर सकता है पहले मुझे उसे फर्गिव करना था फिर गौड उसे फर्गिव कर सकता था मेरे बेटे को मार कर वो इतना fistful कैसे रह सकता है उन पर चिट थी है और रोने लग जाती है नेकसीन में हम दिखता है किशीने एक पिक्चर की स्टोर में जाती है वहाँ से एक मुवी चोरी कर लेती है कुछ गलत करना कैसा होता है यह उसे फिल करकर देखना होता है यह पकड़ी जाती है यहाँ की स्टोर ओनर उसके पीछे भागती है तब वे अपने बैग नहीं देती वे एक मुवी उसे वापस नहीं करती एक ग्राउन पर एक स्टेज होता है वहाँ बौँद सारे लोग prayer कर रहे होते वहाँ का जो speaker होता है यह भी pray कर रह रहे होता है शीने फिर जाती है audio system को निकाल लेती है पहाँ से चली जाती है किम उसे डिनर के लिए इन्वाट करता है वो कहता है तुम स्ट्रेस में हो और हमें डिनर करना चाहिए हम दोनों को मिलना चाहिए कल रात के लिए अब इनकी डेट होती है जब दुसरे दिन रात आती है तब कीम का जो फ्रेंड होता है उसका है रेस्टराण होता है वो बहुत सारी अच्छे चीज़े बनवाने के लिए बोलता है और अपने फ्रेंड के पास कीचर में जाकर उसे सब इंस्टरक करता है वो आज बहुत ही खुश होता है शीने फिर हमें दिखती है कि वो मेडिकल स्टोर में आती है जो medical वाली थी उसका husband यहा है उसके पास आकर वो कहती है कि मेरी जो body है यह मुझे जरा अलग लग रही है उसे advice के जरूरत है ऐसा उसे बोलती है उसे रिजानी की कोशिश करती है इससे फिर वो बोलती है कि मुझे long drive पर लेकर चलो एक जगा और उसे लेकर जाती है उसे intimate होने की कोशिश करती है यह आदमी भी बहुनों में बहने लग जाता है पर उसे fit god की आता थी है यह सब गलत है ऐसा उसे लगता है उसे फिर से घर चोड़ देता है रात में एक कीम के पास आती है यह जो उनका dinner था यह उसने skip कर चुकी है तो घर पर उसके पास आकर उसे कहती है यह तुम्हें हमेशा लगता होगा कि हम दोनों intimate हो जाए आज हम यह कर सकते है कीम को पता होता है कि यह बहुत ही दुखी है इसलिए यह सब कह रही है उसे कहता है कि अपने आपको तुम समालो शीने उस पर चीट जाती है वह वहाँ से चली जाती है घर जाते वक्त और एक prayer meeting उसे दिखती है वह एक पत्थर लेती है और उनके काचपर मारती है और फिर वहाँ से चली जाती है रात में वह बहुत ही अकिली होती है उपर देखती है और गौड को बोलती है क्या तुम सब कुछ देख सकते हो वह फिर एक चाको रहती है और अपनी नस काट देती है उसे फिर पच्टा वाता है वह स्ट्रीट में जाकर लोगों से हैल मांगती है नेक सिन में हमें दिखता है कि शिने का ब्रदर सिटी में आ चुका है उसे लेने के लिए किम ही आया हुआ होता है शिने का ब्रदर किम से पुछता है कि मिरियां कैसा गाव है किम हसने लगता है किम कहता है तुमारे सिस्टर ने भी मुझे पहली बार जब आई थी यही सवाल पोचाता वो कहता है कि सेम लोग है सब कुछ यहाँ सेम ही है यह दोनों फिर होस्पिटल में आ जाते है शिने का प्रदर शिने से मिलता है शिने को उसने देख लिया है तो फिर से उसे स्टेशन शोट देते है और वो जाने लग जाता है जब दोनों अकेले होते है तो शिने किम को बोलती है कि मुझे हेरिकट करना है किम उसे अगच्छे से पारलर पर लेकर आता है इस पार्लर में शीने दिखती है कि टीचर की जो बेटी है वो ही यहाँ काम कर रही है वो उससे पुछताच करती है उससे पुछते है तुम यहाँ क्या कर रही हो तुमारे स्कूल का क्या हुआ टीचर की बेटी बोलती है कि मैंने स्कूल छोड़ दी है मैं ज़रा ट्रबल में आ चुकी थी और वापस आने के बाद उसने स्कुल भी क्वीट कर दिया है शी ने टीचर की बेटी से हेरिकट नहीं ले पाती वहाँ से बाहर निकल जाती है वो किम पर चिट जाती है किम को बोलती है कि तुम यही मुझे क्यों लेकर आए शीने का अधूरा हेरिकट देखकर यह स्टोर और उसे उसके बारे में बुछती है शीने कहती कि मुझे मेरा हेरिकट अच्छा नहीं लगा इसलिए मैं उटकर चली आई हूँ यह स्टोर और शीने इस पर बहुत हसने लग जाते है किम बिचारा शीने के बीचे बीचे उसके घर पर भी आ जाता है शीने बाहर आती है उसने एक मिरर लाया होता है वो देखकर अपने खुद के हैर वो काटने लग जाती है किम जब यह देखता है तो हसता है उसे हेल्फ करने के लिए मिरर उठाता है यह हमें हेर काटती है और यह मूवी हैंड हो जाती है यह जो सीन है यह मूवी का सबसे important सीन है यह जो mirror है यह सीने का self reflection represent करता है अपने आपको देखकर और वो better होना चाती है बालो काट रही है यह एक statement है कि वो अच्छा आप होना चाती है किम हमेशा उसके साथ होता है वो जब नहीं भी चाती तब किम उसके साथ ही होता है उसे बहुत ही प्यार करता है और हर कदम में उसके साथ वो चलने वाला है किम की जब गलती भी नहीं होती है तो अपनी गलती accept कर लेता है और शीने को हमेशा support करता है यह जो mirror है यह किम नहीं hold किया है हमेशा उसका साथ वो अब यहाँ देने वाला है हमें यहाँ मालूम है शीने का जो दर्थ है जो pain मैसुस कर रही है यह temporary नहीं है यह जो दर्थ है वो हमेशा मैसुस करेगी पर थोड़ा थोड़ा हर दिन यह कम होता जाएगा जो pain होता है यह आसनी से नहीं जा सकता पर यह एक process है जिस process में अब वो लग चुकी है उसने अब friends वेगरा बना लिये है पिछले scene में हमने देखा था कि shop owner से वो बात करती और यह हस रहे है उसे support करने के लिए उसके friends है किम भी हमेशा उसका साथ देने वाला है इस movie में interpretation के लिए भी हमें एक space दिया गया है जो teacher था वो में बहुत ही काम लगा था वो किसी को मार सकता है यह हमें कभी भी नहीं लगा था इसके other hand में teacher की जो बेटी थी वो violent थी वो trouble में आ गए थी इसी वज़े से उसे jail में भी जाना पड़ा था इससे हम interpret कर सकते है यह casual में जो murder था वो teacher की बेटी नहीं किया था teacher एक अच्छा parent था इसी वज़े से अपने बेटी की जगाव पर वो jail में चला गया पर यह movie culprit कौन था इस वर focus नहीं करती तो ऐसे आप शीने के बारे में है आपको कितनी भी तकलिफ हो आपको कितना भी पहन हो रहा हो फिर भी आप इससे record कर सकते हो अपनी life लेना यह एक option नहीं है जिससे आप प्यार करते थे उसके memories के साथ आप रह सकते हो लास्ट इन में हमें दिखता है किसीने और उसका सन जहां खेलते थे वह यह आकर वो अपने बाल काट रही है उसके बेटे के memories मों रहने वाली है यह हमें यहां दिखता है बहुत ही painful यह movie थी पर हमें life का एक अच्छा lesson यह सिका कर जाती है अगर आपको एक वीडियो अच्छी लगी होगी तो फ्लीस इस वीडियो को लाइक कर दीजे बेल नोटिफेशन आइकोन भी दबाना मत भूलिए यानि कि आपको सब movies मेरे मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे